इस वीडियो में हम देखेंगे कि कंप्यूटर के मेमोरी को चूज करते वक्त बेसिक पैरामीटर्स क्या-क्या हैं जिन्हें हमें ध्यान में रखना चाहिए। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो कंप्यूटर मेमोरी है वो उतना ही इम्पॉर्टेंट है जितना सीपीयू। क्यों? क्योंकि सीपीयू जब भी कोई भी चीज़ प्रोसेस करता है, किसी भी डेटा या इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस करता है, तो वो हर वक्त हर समय किसी न किसी मेमोरी को यूज करता है, either primary memory, cache memory या सेकेंडरी मेमोरी को यूज करता है टू परफॉर्म इट्स टास्क। तो अपने टास्क को परफॉर्म करने के लिए इन मेमोरीज़ का यूज करता है और इसीलिए मेमोरी उतना ही इम्पॉर्टेंट है जितना सीपीयू। अगर कंप्यूटर सिस्टम से मेमोरी को हटा दें तो सीपीयू जो है वो पैरालाइज हो जाएगा, वो अपना काम जो है एफिशिएंटली नहीं कर पाएगा। इसीलिए मेमोरी जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और मेमोरी जब चूज करते हैं तो उसमें बेसिक पैरामीटर्स जो हमें ध्यान में रखना चाहिए, सबसे पहला होता है उसका कैपेसिटी। मतलब जो मेमोरी हम यूज करना चाहते हैं उसकी कैपेसिटी कितनी अच्छी है। अगर कैपेसिटी अच्छी नहीं होगी दैट मीन्स वो डेटा को होल्ड नहीं कर पाएगा, और यदि होल्ड नहीं कर पाएगा एफिशिएंटली तो सीपीयू को वो कहाँ से देगा। और अगर सीपीयू को डेटा एंड इंस्ट्रक्शंस नहीं मिलेंगे एफिशिएंटली या डेटा स्टोर ही नहीं हो पा रहा है, वो लॉस्ट हो जा रहा है, देन कंप्यूटर का परफॉर्मेंस जो है वो डिक्रीज हो जाएगा, राइट। इसीलिए कैपेसिटी जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। कैपेसिटी जो है वो ये भी डिटरमाइन करता है कि कंप्यूटर का साइज क्या होगा। क्यों? क्योंकि यदि हम कंप्यूटर में कैपेसिटी इंक्रीज करना चाहते हैं तो कंप्यूटर का साइज भी इंक्रीज होगा, राइट। जैसे कि पहले के वक्त के कंप्यूटर्स आप देखिए, वहाँ पर कितने बड़े-बड़े सिस्टम्स होते थे, डिफरेंट रूम्स में रखे जाते थे। क्यों? क्योंकि उस समय कैपेसिटी या मेमोरी को इंक्रीज़ करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अगर मेमोरी हम लगा रहे हैं तो हमारे साइज़ बहुत ज़्यादा बल्कि हो जाते थे। बट अभी तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ में ऐसे चिप्स आ गए हैं, मेमोरी चिप्स आ गए हैं जो कि छोट मतलब बहुत ही कम स्पेस लेकर काफ़ी ज़्यादा मेमोरीज़ आपको प्रोवाइड करते हैं। जैसे आप आजकल मोबाइल में देखते होंगे एक सौ अट्ठाईस जी बी, चौंसठ जी बी, इस तरह से आपको डेटा होल्डिंग कैपेसिटी मिल जा रही है। बट पहले इतना आसान नहीं था, पहले इतनी ईजिली ये सब टेक्नोलॉजीज़ नहीं थी कि आपके मोबाइल में इतने जी बी की डेटा ईजिली आप स्टोर कर सकते थे, बट अभी वो पॉसिबल है। बट क्योंकि कंप्यूटर्स में और भी बड़े-बड़े काम होते हैं, आजकल तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी आ गया है जहाँ पर डेटा का भरपूर यूज होता है, तो वहाँ पर साइज़ जो है बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। मेमोरी बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसकी साइज़ काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती है। इसीलिए साइज़ जो है वो अब ध्यान में रखना होगा कि इतना भी कैपेसिटी ना इंक्रीज़ कर दें कि कंप्यूटर का साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाए। तो क्योंकि बहुत ज़्यादा कंप्यूटर बड़ा हो जाएगा तो वो भी मतलब एक वजह एक तरह से यूज करने में प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा, राइट। तो कैपेसिटी जो है वो कंप्यूटर का साइज़ डिटरमाइन करता है। और यदि हम समझना चाहें कि कैपेसिटी क्या है, तो ये अगर हम मेमोरी देखें तो अगर मेमोरी में मान लीजिए ये जो है एम एड्रेसेस हैं या एम लोकेशंस हैं, तो वो अगर एन बिट स्टोर करने की क्षमता रखता है वो मेमोरी, तो क्या करेंगे, इस तरह से उसमें सेगमेंटेशंस होते हैं छोटे-छोटे, उसके बारे में बाद में हम जानेंगे। तो मेमोरी जो है, अब अभी मान के चलिए कि ये टोटल एम एड्रेस है या एम लोकेशन है और हर लोकेशन जो है एन बिट स्टोर करने की क्षमता रखता है। तो टोटल मेमोरी जो है वो कितनी होगी इसकी, तो टोटल मेमोरी जो होगी वो क्या होगी, वो हो जाएगी एम इंटू एन बिट। ये हो गई टोटल मेमोरी जो कैपेसिटी हम बताना चाहते हैं। तो ये ऊपर डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन का ये कैपेसिटी हो जाएगा, राइट। तो ये capacity M into N bit है, या फिर अदर वे में आप इसको एम वर्ड मेमोरी भी बोल सकते हैं। तो आप इन दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं, ये भी चलेगा, ये भी चलेगा, मतलब एम इंटू एन बिट या फिर एम वर्ड मेमोरी, ठीक है। तो ये इस तरह से आपकी मेमोरी का M location of each N bit का रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। अब दूसरा फैक्टर जो आता है वो आता है स्पीड। तो जो मेमोरी आप यूज कर रहे हैं, जो मेमोरी आप इस्तेमाल कर रहे हैं अपने कंप्यूटर में, उसकी स्पीड जो है वो काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। Because memory की स्पीड जो है, प्रोसेसिंग पावर जो है, डेटा ट्रांसफ़र करने का रेट जो है to and fro to CPU और सीपीयू से मेमोरी में वापस लेने का जो क्षमता है, स्पीड है, वो अगर अच्छी नहीं है तो आपका कंप्यूटर जो है वो स्लो होगा, प्रोसेस स्लो करेगा और वो आज के टाइम में बहुत यूजफुल नहीं होगा। इसीलिए मेमोरी जो यूज हो रहा है उसका स्पीड जो है काफ़ी अच्छा होना चाहिए। और स्पीड जो है इसे हम मेज़र करते हैं दो इंपॉर्टेंट टर्म में, एक होता है एक्सेस टाइम और दूसरा हो गया साइकिल टाइम, ठीक है। ये दो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं, ये आपसे एग्ज़ाम में पूछे भी जा सकते हैं। एक्सेस टाइम और साइकिल टाइम के डेफिनेशंस आपसे पूछे जा सकते हैं। तो स्पीड जो है कभी-कभी एक्सेस टाइम में मेजर होती है, कभी-कभी साइकिल टाइम में। तो एक्सेस टाइम क्या होता है? एक्सेस टाइम जो होता है, आप मान लीजिए एक एग्जांपल पकड़िए कि एक रीड ऑपरेशन परफॉर्म करना है। तो यदि रीड ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो पहले होता क्या है, पहले जो है एड्रेस है, अब जो लोकेशन का एड्रेस है जिससे हमें रीड करना है वो मेमोरी को भेजा जाता है। तो एक्सेस करने के लिए मान लीजिए ये मेमोरी है, तो जो एड्रेस है, मान लीजिए एड्रेस कुछ हो गया ए वन टू थ्री, इस तरह से कुछ एड्रेस है, तो वो एड्रेस क्या है, वो मेमोरी को सेंड किया जाता है। तो वो एड्रेस सेंड करने के बाद एक रीड कंट्रोल सिग्नल भेजा जाता है, रीड कंट्रोल सिग्नल भेजा जाता है, तो रीड कंट्रोल सिग्नल जो है वो मेमोरी को जब मिलता है तब से लेके, तब से लेके रीड ऑपरेशन को कंप्लीट करने तक के टाइम को जो है एक्सेस टाइम बोलते हैं। तो यदि आप एक्सेस टाइम क्या है उसका डेफिनेशन जानना चाहते हैं तो वो होता है time taken by memory to complete a read operation from moment of receiving read control signal. तो ये, ये क्या है, ये रीड ऑपरेशन के बारे में लिखा जा रहा है। यदि आप राइट ऑपरेशन का लिखेंगे तो एक्सेस टाइम क्या होगा, time taken by memory to complete a write operation from the moment of receiving the write control signal, right. तो ये हो गया एक्सेस टाइम का डेफिनेशन। उसी तरह से अब आता है दूसरा वाला साइकिल टाइम। साइकिल टाइम क्या होता है, साइकिल टाइम जो है वो होता है जो मिनिमम टाइम डिले होता है ना, जो मतलब दो ऑपरेशन, दो सक्सेसिव ऑपरेशन के स्टार्ट होने के बीच का जो टाइम है, जो टाइम डिले है, उसे हम कहते हैं साइकिल टाइम, ठीक है। तो साइकिल टाइम क्या है, तो ये हो गए दो डेफिनेशंस स्पीड को मेज़र करने के, एक्सेस टाइम और साइकिल टाइम। तो एक्सेस टाइम जो है वो टाइम टेकन होता है क्या, मेमोरी को कंप्लीट करने में किसी भी ऑपरेशन को जब से उसे उस ऑपरेशन को परफॉर्म करने का सिग्नल मतलब कंट्रोल सिग्नल मिलता है तब से उसे कहते हैं एक्सेस टाइम, ठीक है। और नेक्स्ट जो है साइकिल टाइम क्या है, वो मिनिमम टाइम डिले जो लगता है ये बिटवीन क्या, initiation of two successive memory operation. Initiation मतलब होता है स्टार्ट होने में, मतलब दो सक्सेसिव ऑपरेशन के स्टार्ट होने के बीच में जो मिनिमम डिले होता है उसे कहते हैं साइकिल टाइम। तो ये हो गया दूसरा स्पीड। और तीसरा क्या होता है, वो भी आपका स्पीड से ही डिटरमाइन करता है, जैसे कि हो गया बैंडविड्थ या फिर डेटा ट्रांसफ़र रेट। तो यदि आप मोबाइल में इंटरनेट यूज करते हैं तो आप कौन सा नेटवर्क यूज करना पसंद करते हैं, जो जिसका डेटा ट्रांसफ़र रेट अच्छा होता है, मतलब कि जो ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन आपको कम टाइम में देता है वो, या फिर जो स्लो है। तो उसी तरह से मेमोरी का भी बैंडविड्थ या डेटा ट्रांसफ़र रेट होता है। तो बैंडविड्थ या डेटा ट्रांसफ़र रेट होता है मतलब मैक्सिमम अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन, मतलब मैक्सिमम अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन जो ट्रांसफ़र किया जा सकता है to and fro memory per unit time, मतलब पर यूनिट टाइम में जो मैक्सिमम डेटा या इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र किया जा सकता है टू और फ्रॉम the memory, उसे हम कहते हैं बैंडविड्थ या डेटा ट्रांसफ़र रेट, ठीक है। तो बैंडविड्थ या डेटा ट्रांसफ़र रेट जो है उसे एक्सप्रेस करते हैं नंबर ऑफ बाइट्स में। तो इसे हम एक्सप्रेस कैसे करते हैं, नंबर ऑफ बाइट्स में, ठीक है। तो डेटा ट्रांसफ़र रेट या बैंडविड्थ जो है उसे इस तरह से नंबर ऑफ बाइट्स में हम एक्सप्रेस करते हैं, और या फिर वर्ड्स पर सेकंड में भी उसे एक्सप्रेस कर सकते हैं। और डेफिनेशन अगर इसकी हम देखें तो डेफिनेशन क्या होता है, वो होता है तो बैंडविड्थ या डेटा ट्रांसफ़र रेट का आपका डेफिनेशन क्या हो गया, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ डेटा और information that can be transfer to and from memory per unit time is called bandwidth या डेटा ट्रांसफ़र रेट, और उसे एक्सप्रेस करते हैं नंबर ऑफ बाइट्स में या फिर वर्ड्स पर सेकेंड में, ठीक है। तो ये हो गया तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स जो हमें किसी भी मेमोरी को चूज करते वक्त दिमाग में रखना चाहिए। एक है कैपेसिटी, कैपेसिटी जो है वो अच्छी होनी चाहिए ताकि सीपीयू को कोई भी प्रॉब्लम ना हो अपने जो प्रोसेस करते टाइम जो भी डेटा उस वो यूज कर रहा है उसे स्टोर करने में या फिर उसे लेने में, ठीक है। उसकी स्पीड जो है वो अच्छी होनी चाहिए, मतलब सीपीयू को जिस रेट पर डेटा या इंफॉर्मेशन चाहिए उसी रेट पर वो उसे देने में सक्षम रहे। और तीसरा होता है बैंडविड्थ या डेटा ट्रांसफ़र रेट, फिर से वही चीज़ हो गया कि जितना अमाउंट ऑफ डेटा या, अ, वो ट्रांसफ़र कर सकता है to and from memory per unit time, उतना ही अच्छा होगा मेमोरी का जो स्पीड है। तो ये जो फैक्टर है ये स्पीड को ही एनहेंस करेगा। तो मिलाकर ये तीन जो है इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हो गए वाइल चूजिंग अ मेमोरी, ठीक है। तो होप आपको समझ में आया होगा। यदि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी, आपको अच्छी लगी, तो आप प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, so that we can get motivated and we will create more valuable videos for you in the future, ठीक है। तो धन्यवाद।